हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं सुनीता कालरा और मेरे चैनल Sunita kalra Art में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे सोयाबीन का सलाद। बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक होता है। इसको बनाने के लिए हम एक कटोरी सोयाबीन ले लेंगे जो न्यूट्रेला कहलाती है, और इसको हम गर्म पानी में थोड़ी देर भिगो के रख देंगे। पाँच से दस मिनट इसको भिगो दें। इसके बाद हम एक गिलास पानी डालकर इसको प्रेशर कुकर में डालकर एक सीटी लगा लेंगे। यदि कम गली हुई चाहिए तो एक सीटी, ज़्यादा गली हुई चाहिए तो दो सीटी। इस प्रकार हम कुकर में डाल के सीटी लगवा लेंगे। सीटी खोलने के बाद हम ये दो सीटी हमने लगवाई है, अच्छी सी गल गई है। इसको हम छन्नी पर निकाल लेंगे और साफ़ पानी से धोकर इसको अच्छे से दबाकर इसका सारा पानी निकाल देंगे। सारा पानी निकल जाने के बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। और इसको इस तरह से अलग-अलग कर लें। ये अच्छी गल चुकी है, इसलिए इसको काटने की ज़रूरत नहीं है टुकड़ों में, ये अपने आप ही सॉफ्ट बन गई है। यदि एक सीटी लगाएंगे तो इसके दो-दो पीसेस करने की ज़रूरत पड़ जाती है। काला मिर्च डाल देंगे हम वन फोर्थ चम्मच, वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और वन फोर्थ चम्मच नमक स्वाद के अनुसार, तेज़ भी आप डाल सकते हैं। अब हम एक कप इसमें भर के दही डाल देंगे। इसमें हम खीरा ककड़ी भी डालते हैं। अभी हम टमाटर, एक टमाटर और दो प्याज काट के इसमें वो भी डाल देंगे। इसमें पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, उसका भी छोंक लगाया जाता है। ये जीरा पाउडर, अब हम कढ़ाई में गैस पर कढ़ाई रख के उसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे और सिया सीड वन फोर्थ चम्मच सिया सीड डाल देंगे। और एक शिमला मिर्च कटी हुई वो भी हम इसमें डाल देंगे, फ्राई कर लेंगे। इसमें हम पत्ता गोभी फ्राई कर सकते हैं, वो भी इसमें हम डाल सकते हैं। इसको अच्छे से दो तीन मिनट चला लें। थोड़ा पक जाए, उसके बाद हम इसको सलाद में डाल देंगे। ये सब हम सिया सीड और शिमला मिर्च का चौक हम इसमें डाल देंगे। इसको भी हम सबको अब मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है और बहुत ही हेल्दी होता है। आप बनाएं, एक बार बनाकर ट्राई करें ज़रूर और कमेंट्स करके बताएं। अब हम इसको सबको मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होता है। थोड़ी देर हम इसको ढककर रख देते हैं, फिर उसके बाद इसको यूज़ करते हैं। ये दही में अच्छे से मैरिनेट हो जाने के बाद ही इसको सर्व करते हैं। लीजिए, तैयार है सोयाबीन का सलाद। बनाइए और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कैसा लगा वीडियो। ये अक्सर हमारे घर बनता ही रहता है सोयाबीन का सलाद, अक्सर खाते हैं तो ये बनाते हैं, इसलिए वीडियो भी बना दिया है। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट सोयाबीन का सलाद। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।